दरसल पूरा मामला जिला अलिकड केच गचाले का है जहां सुबह से ही मरीज और तामीजारों की लंबिक अतारे लगती हुई नजर आ रही है हैं कोई अपने बिमारी से शुटकारा पाने के रिए जलाची गचाले की ओर नजर आता है लेकिन यहां बिमारी से तो शुटकारा पाना दूर की बात है यहां पर बिमारी और लगने का डर मरीजों के स्रतान लगा है इसलास के शेत्र का पूरा गंदा पानी जिलाची के चाले में प्रविश कर चुका है जिसके चलते मरीजों को काफी परशाणियों का सैमना करना पड़ा है। पारिश के समय से पूरा जिला चिक चाले ताल तलाया में तब्दिल हो जाता है, जिला प्रशासन की बात कही जाए तो इस ओर कोई भी ध्यान देने को तयार नहीं है, एक और अलिगर को स्मार्ट सिटी में दाखिल किया जा चुका है, तो वहीं दूसरी और स्वास्ता विभा जाब ही करेगा या नहीं, क्या नाम है, मुदी, यह कहां पर मौजूद है, जिला मर्कान सीफ होस्पीटर में, पेशन को दिखाने आए ते, इसमें जल निकास नहीं होने की वज़े से, बहुत सारी दिकत हो सकती हैं, जैसे हम बीमार हो सकते हैं, पानी काफी बरा हुआ है, मेरा नाम जाइद है, मैं जमाल पूर्चा आया हूँ, अच्छा कहां पर आ हुए हैं, बल्कान सीफ में, किसी आए थे आए थे आप, ट्रीटमेंट के लिए आया था सर दिखाने के लिए, इस तरहां किसे परेशाने हो सामना करना पूरा है, सर पानी जल वराप की वज़े सा बहुत दिक्कत हुई है, ओपीडी में से लेब में जाने में बहुत मुस्किल हुई है, आपने पेशंट को दिखा दिया अपने, प बर्सा जादे हो गई, नगन निगम की यह साब इसमें तो नगन निगम की दिक्कत, जैसे कि आपके कुछ पाइम पहले भी बर्सात हुई थी और उसमें केई घर गए और इसके बावजीत भी आपी तक नगन निगम के अधिकारियों के कान पचू नहीं रहें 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 इसमें सार कोई अक्षन नहीं लिए गया है वितलग लेने चाहिए पैसे जल्दी से जल्दी से आगर निदान होने चाहिए का पर मजूत है अब आप में मलकान शिंग में हूँ